असलाम अलेकुम प्रेंट्स मैं आज शेयर करने जा रही हूँ आपसे बिंगॉली फूट की रेसिपी जो के है प्राउन मलाई करी उसके लिए मैंने ले लिये हैं प्राउन जो के तक्रीबन एक केजी है और उसमें मैंने सबसे पहले डाले हैं सॉल्ट और टर्मरिक पॉडर आज़ने प्राउन को डाल दूँगे और सारे प्राउन को एक साथ प्राइब भी करना है यह रेसिपी बनाना बहुती इस है और सब कह यह फेवरेट भी होता है जैसे आप देखेंगे कि पानी सूप गए है और तब समझाए के प्राउन प्राइब हो चुके हैं और इधर म में क्रश करके डाल के रख दिया था ताकि मैं उसका coconut milk रेडी कर सकूँ जब तक मेरे prawn फ्राइब हो रहे हैं मैंने सारे ingredients मसाले रेडी कर जिसमें हैं तक्रीबन सौल्ट, रेड चिली पाउडर, टर्मरिक पाउडर, जेरा धनिया भलक पेपर पौ टर जिरिंगर गालिक पेस्ज एक छॉप डू, और डो ओनियन पेस्ट दो ओनियन के पेस्ट हैं और बेई लीज से शीनमन प्लॉस और काजमन हैं जै और इंग्रेडेंस में तीन रेड होल चिली भी डाले थे मैंने ये सारे होल स्पाइसेज को मैं ऑईल में डालकर थोड़ा सा क्रैकल कर लूँगी साथ में एक बेलीर्स भी इसी टाइम पे मुझे रेड चिली भी देना था लेकिन मैं भूल गई तो मैं बाद में दी अच्छा बाद चॉप्ट अर्वीं को थोड़ा सा बस हल्का से ब्राउन करना है जाधा ढाक नहीं करना है वर्ना ग्रेवी का कलर काफी लाक हो जाएगाlim इसके बाद उनीन पेस्ट डालकर इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है मिक्स करने के बाद पांच मिनिट के लिए बस मैं ऑनियून को पकाऊंगी और उसके बाद इसमें मैं डालूंगी जिंजर गार्लिक पेस्ट ये बस अब इस तरह से पांच मिनिट पकाने के बाद इसमें डाल देना है जिंजर गार्लिक पेस्ट और जिंजर गालिक पेस्ट डालने के बाद भी उसे पांच मिनिट के लिए में पकाऊंगी धखकर मसाले को जैसे ही पांच मिनिट हो जाए फिर आप सारे पार्डर मसाला उसमें डाल देजे ग्रेवी में और जब इसमें पानी देने की बारी आएगी तो आपको नॉर्मल वाटर नहीं देना है इस टाइम पे हम थोड़ा थोड़ा कोकोनट मिल्क डाल कर उसे पकाएंगे और मसाले को अच्छी तरह से ढख कर रख देंगे ताके यह मसाला अच्छी तरह से पक जाए नॉर्मल वाटर बिल्कल नहीं देना है बस कोकोनट मिल्क ही डाल में देते रहना है यह देखिए अब यह मेरी मसाला थोड़ा थोड़ा रेडी हो गया है और फिर मैं इसमें थोड़ा और कोकनट मिल्क डाल कर पकाऊंगी मसाले को और इसे फिर से ढख कर रख दूँगी पकने के लिए जब लगे कि मसाला अच्छी तरह से पक गया है मतलब 90% मसाला पक जाए तब उसमें फिर आप जो भी प्रॉन को फ्राइ करके रखा था उसमें डाल देना है यह देखें साइट से थोड़ा थोड़ा तेल बाहर आने लगा है और मसाला 90% तक्रीमन पक गया है फिर इसमें मैं फ्राइ डाल दूँगी और मसाले के साथ प्राइन को पकने के लिए धब कर रख दूंगी प्रेंट्स आप मेरी रेशिपी से यह प्राइन करी को बना देखेगा यह प्राइन मलाई करी बहुत ही टिस्टी हूझ होती है जिसे मैं बासमती राइस के साथ खाती हूँ और मेरे घर में सब को ही ये काफी पसंद है और इसे बनाना बहुत ही इजी भी है इसके लिए थोड़ा बड़े साइज का प्राउन लेना जरूरी है छोटे साइज में भी अच्छी बनेंगे लेकिन बड़े साइज में इसका टेस्ट बड़े साइज के प्राउन में इसका टेस्ट बहुत जादा अछा आता है अब मेरे प्राउन के साथ मसाले अच्छी तरह से पग गयें तो मैंने बाकी बचे वे कोकोनट मिल्क को भी इसमें डाल दिया डालकर हाई फ्लेम पर इसे अच्छी तरह से पकने के लिए रख दिया अच्छा ग्रेवी की थिकनेस आप अपने हिसाब से रख सकते हैं क्योंकि मेरे फैमिली में इस तरह से ही ग्रेवी साब को पसंद है तो मैं इसे थोड़ा पतला रुखूंगी और आप इसे जितना गाढ़ा भी करके बनाएंगे तो वह और जादा ही अच्छा लगेगा आप देख सकते हैं कलर प्राउन की ग्रेवी का कलर आप देख सकते हैं तो यहाँ पर मेरी ग्रेवी कंप्लीट हो गई है अब इसमें उपर से डालना है एक टेबल स्पून गरम मसाला पावडर और एक चमच देसी घी और शुगर के बगेर तो बेंगॉली फूड अधूरी है लास्ट में इसमें एक टेबल स्पून सुगर भी डाला है मैंने और यह मेरी टेस्टी टेस्टी प्राउन करी रेडी है यह थोड़ा सा कोकुनट उपर से ही स्प्रिंकल करने के लिए और ये में टेस्टी टेस्टी मलाई करी प्रॉन मलाई करी रेडी हो गई है आप ज़रूर इसे ट्राइ करिए और मुझे बताईएगा ये कैसी बनी है इसे आप रोटी के साथ भी खा सकते हैं लेकिन चावल के साथ इसकी टेस्ट और ज़्यादा अच्छी लगती है और खासकर बासमती राइस के साथ तो मैं इसे ले रही हूँ बासमती राइस के साथ आप इसे जरूर ट्राइ करिएगा ठीक है तो फिर ये थी मेरी आज की रेसिपी मेरी आज की व्लॉक्स अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज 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 मेरे वीडियो को लाइक करिएगा चैनल को सबस्क्राइब और शेयर जबूर करिएगा तो फिर मिलती हूँ आपसे एमेक्स वीडियो में कोई अच्छी सी रेसिपी के साथ तक तक के लिए अल्ला हाफिज